तो welcome है दोस्तों, हाय, और आप सभी का क्या बोलेंगे यार <laughs> बोल ही दिए। चलिए नमस्कार आप सभी का, welcome है आप सभी का। ऐसा ही बोल के वीडियो शुरू करते हैं ना। चलिए जो भी हो, आज हम लोग बात करने वाले हैं semester 3 में पूछा जाने वाला कंपलसरी पेपर जिसका नाम है elementary computer application software, ठीक है। और ये आपका सेक पेपर थ्री है जो कि RANCHI UNIVERCITY और एनपीयू में पूछा जाएगा, ठीक है। तो जहां जहां पूछा जाएगा, रांची और एनपीयू ही नहीं, इसके अलावा भी जितने यूनिवर्सिटीज हैं उन सब में काम देगा। और इसका टॉपिक वाइज हम लोगों ने दो वीडियो अपलोड कर चुका है और ये लगातार सीरीज थ्री है, ठीक है। तीसरे सीरीज में हम लोगों को करना था ऑपरेटिंग सिस्टम, बट हम कर रहे हैं डिजिटल एजुकेशन। क्यों? क्योंकि मैं सोच रहा हूँ कि पहले जितना भी इजी इजी सब है उसको कर लेंगे और बाद में टेक्निकल वाले सबको करेंगे, ठीक है। कैसा है सोचना, अगर टेक्निकल पहले कर लेंगे तो फिर दिमाग भारी हो जाएगा ना। चलिए तो शुरू करते हैं digital education. Elementary computer application में नौ चैप्टर में से एक चैप्टर ये भी पढ़ना है आपको। अब देख लेते हैं, तो ये पेपर तो आपका पचहत्तर को आएगा, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, केवल और केवल ऑब्जेक्टिव, ठीक है। तो ऑब्जेक्टिव भी हमें करना है। पहला क्वेश्चन है कि what is digital education, digital शिक्षा क्या है। अरे भाई डिजिटल शिक्षा क्या है, डिजिटल <laughs> तो ये सब कोई जानते हैं कि डिजिटल उपकरणों और ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के माध्यम से दी जाने वाली शिक्षा को ही डिजिटल शिक्षा कहा जाता है, यानी कि option A is the right answer, ठीक है। ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि डिजिटल उपकरण जैसे हमारा और डिजिटल ऑनलाइन प्लेटफॉर्म यूट्यूब हो गया, चाहे फेसबुक हो गया, चाहे इंस्टाग्राम हो, इंस्टाग्राम नहीं यार, इंस्टाग्राम में आदमी सीख बहुत कम लेता है, टाइम वेस्ट करता है खाली, ठीक है। ट्विटर हो गया, ट्विटर का आपका नाम बदल गया है एक्स। चलिए अगला हमारा क्वेश्चन नंबर टू कि what is one major advance of digital education, यानी कि डिजिटल शिक्षा का एक आ, अच्छा ला, बड़ा लाभ क्या है या प्रमुख लाभ क्या है, ठीक है। एडवांटेज मीन्स होता है लाभ। तो डिजिटल शिक्षा का एक महत्वपूर्ण लाभ क्या है, देखिए इससे क्या होता है कि डिजिटल शिक्षा से इंटरनेट कनेक्शन के साथ कहीं भी आप देख सकते हैं, ठीक है। तो आप कहीं पर भी बस में जा रहे हो, चाहे कहीं पे बैठे हो, टाइम किसी का वेट कर रहे हो, तब भी आप लगा दिए मोबाइल फोन और पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो डिजिटल शिक्षा का एक इजी है कि आप हर जगह पे इसको एक्सेस कर सकते हैं। राइट आंसर क्या हो जाएगा कि एक्सेसिबिलिटी जो है आप कहीं भी कर सकते हैं, ठीक है। Accessibility from anywhere with an internet connection. तो विदाउट इंटरनेट कनेक्शन का भी हो सकता है, डाउनलोड करके रख लो यार, ठीक है। आगे देखते हैं नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन What does e learning prefer to, यानी कि ई लर्निंग से क्या समझते हैं आप या ई लर्निंग से क्या तात्पर्य है, ठीक है। तो electronic learning, question option A है इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों और इंटरनेट के माध्यम से सीखना ई लर्निंग कहलाएगा, ठीक है। लर्निंग कंडक्टेड यहाँ पे होना चाहिए learning from electronic device and the internet, ये होना चाहिए। चलिए जो भी है ये भी वर्ड सही है कि learning conducted through electronic device and the internet, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉनिक जितने भी उपकरण है इसके माध्यम से सीखना ही ई लर्निंग कहलाता है, ठीक है। और इसी का दूसरा नाम डिजिटल एजुकेशन है। अगला हमारा क्वेश्चन है कि what technology sorry which technology is commonly use for video conferencing in e learning. तो देखिए वीडियो जो कॉन्फ्रेंसिंग होता है जनरली ई लर्निंग में किस टूल का यूज किया जाता है, तो जूम ऐप का यूज करते हैं मीटिंग वगैरह में, ठीक है। जनरली जो मीटिंग होता है, एक मिनट ये फटिंगा जो आ जाता है ना यार, तो जूम ऐप जो होता है इससे हम लोग ऑनलाइन मीटिंग करते हैं, ठीक है। बाकी माइक्रोसॉफ्ट वर्ड ये आपका PDF वगैरह बनाने में हम लोग को काम आता है, वर्ड का PDF. एडोब फोटोशॉप जो है इसमें फोटो वगैरह मतलब बहुत सारा एडिट वगैरह हम लोग सीखते हैं कंप्यूटर में, ठीक है, एडोब फोटोशॉप में। एक्सेल चार्ट बनाने के काम में आता है, ठीक है। तो जूम जो है आपका एक ऐप है और यह हमें मीटिंग वगैरह में हेल्प करता है। अगला है कि what is a key benefit of e learning compare to traditional education, यानी कि जो हमारा पारंपरिक शिक्षा व्यवस्था है, ठीक है, और ई लर्निंग यानी कि जो हमारा ई लर्निंग डिजिटल एजुकेशन है, इसमें क्या बड़ा फायदा है, ठीक है, पारंपरिक शिक्षा की तुलना में। तो देखिए पारंपरिक शिक्षा में ना आपको क्लास में ही जाना के पढ़ना पड़ेगा, ठीक है, हर जगह आप नहीं पा सकते, जबकि ये हम हर जगह जहाँ पे जाए वहां पे हम पढ़ सकते हैं, जब चाहे तब पढ़ सकते हैं, जितना चाहे उतना पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो ये क्या होता है, हमारा फ्लेक्सिबिलिटी होता है in term of time and place, समय और स्थान में लचीलापन, साथ में स्पीड जितना चाहे उतना कर सकते हैं, धीरे जितना चाहे उतना कर सकते हैं, ठीक है। मतलब टू एक्स के स्पीड से देखिए, थ्री एक्स के स्पीड से देखिए, तो बहुत सारा कुछ फायदा है ई लर्निंग का। हाँ, लेकिन घाटा भी है कि आदमी पढ़ने जाता है और वहां पे पता चला कि कौन वेबसाइट घुस गया है, ठीक है, तो भटक जाता है मार्ग। चलिए अगला है कि what does L M S stand for in the context of e learning, यानी कि यहाँ पे पूछा गया एल एम एस का फुल फॉर्म, ठीक है, एल एम एस का फुल फॉर्म क्या होता है। तो देखिए इसका एल से होता है लर्निंग, एम से होता है मैनेजमेंट और एस से सिस्टम, यानी कि लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम, ठीक है। हिंदी में क्या बोलेंगे, आ, मैनेजमेंट का होता है प्रबंधन, लर्निंग का होता है सीखना और सिस्टम का होता है व्यवस्था, यानी कि सीखने की प्रबंधकीय व्यवस्था, ये हो जाएगा इसका हिंदी। चलिए लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम नोट कर लीजिएगा। अगला है which technology, किस टेक्नोलॉजी का प्रयोग से, which technology help track and analyse a learner's progress in learning, ठीक है, यानी कि किस तकनीक का प्रयोग करके हम लोग जो है किसी को ट्रैक करते हैं और विश्लेषण करने की रखते हैं। तो देखिए इसको बोलते हैं लर्निंग एनालिटिक्स। क्या बोलते हैं? लर्निंग एनालिटिक्स, ठीक है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है हमारा कि what is a common feature of e learning platform. तो देखिए ई लर्निंग जो प्लेटफॉर्म होता है इसका सबसे कॉमन फीचर क्या है, यही पूछा गया है, ठीक है। तो देखिए ई लर्निंग क्या होता है कि ऑनलाइन हम लोग असेसमेंट कर सकते हैं एंड क्विज भी कर सकते हैं, यानी कि ऑनलाइन मूल्यांकन और प्रश्न उत्तर भी कर सकते हैं, ठीक है। आगे देख लेते हैं, वैसे बहुत सारी विशेषताएं होनी चाहिए और अगर आपको बहुत सारी विशेषता दे दे जैसे कि ऑनलाइन मूल्यांकन और क्विज, ठीक है, ऑनलाइन हम अपने प्रश्नों को पूछ सकते हैं, ऑनलाइन आंसर पा सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, कहीं पर भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। अगर ऐसा रहे और लास्ट में रहे इनमें से सभी, तो आपको लगाना है इनमें से सभी वाला ऑप्शन। वैसे भी जहां पर भी आपको ऑप्शन मिल जाए इनमें से सभी, ये मूसा को पकड़ के हमें पीटेंगे बेटा। चलिए, तो चूहा, मूसा है ना, मूसक, शुद्ध नाम है इसका मूसक, लेकिन हम लोग फिर मूसक बोलते बोलते मूसा बोलने लगे, फिर चूहा बोलने लगे, फिर माउस बोलने लगे। चलिए बहुत सारा है। नेक्स्ट है which of the following is an example of a, एक मिनट यार सामने कर लेता हूँ, थोड़ा सा दूर हो जाता है ना, सुनने में दिक्कत होता है ऑडियो का फॉर्म ना। हाँ, तो हमारा क्वेश्चन क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सा सिंक्रोनस ई लर्निंग टूल का उदाहरण है। Which of the following is an example of a synchronous e learning tool. तो देखिए सिंक्रोनस ई लर्निंग टूल का उदाहरण है हमारा लाइव, जब हम लोग आते हैं कुछ भी चीज में, ठीक है, यूट्यूब में चाहे कोई वेबसाइट वगैरह में, ठीक है, चाहे किसी ऐप में, तो लाइव वेबिनार्स को हम लोग बोलते हैं सिंक्रोनस, ठीक है, ई लर्निंग सिंक्रोनियस। तो ये हो गया ऑप्शन ए। नेक्स्ट आपका यहाँ पे क्वेश्चन है कि what role does artificial intelligence, A I से शॉर्ट में बोलते हैं, ठीक है, यानी कि ए आई का क्या यहाँ पे महत्व है, किसके, तो play in e learning, e learning के प्ले में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का क्या महत्व है, ठीक है, ई लर्निंग आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की क्या भूमिका है ई लर्निंग में। तो देखिए ऑप्शन ए है हमारा personalise learning experience based on student needs, यानी कि जो छात्रों की आवश्यकता होती है उसी के आधार पे हमें सीखने का अनुभव मिलता है, ठीक है। और कैसा अनुभव मिलता है? पर्सनलाइज मतलब व्यक्तिगत तौर पे, व्यक्तिगत मतलब अकेला भी सीख सकता है, ठीक है। कोई जरूरी नहीं कि वो क्लास पूरा का पूरा हम उठा ले तभी पढ़ाएंगे, ठीक है। तो पर्सनलाइज भी हो सकता है, आप अकेले भी कर सकते हैं। आगे देख लेते हैं, नेक्स्ट है हमारा, यार झोंक लगने लगा भाई। क्वेश्चन है what is one disadvantage of digital education, यानी कि डिजिटल एजुकेशन का एक हानि या नुकसान बताइए। एडवांटेज मतलब होता है लाभ, डिसएडवांटेज मतलब होता है हानि यानी कि नुकसान, ठीक है। तो देखिए पहला है डिजिटल विभाजन और प्रौद्योगिकी तक असमान पहुंच, शारीरिक गतिविधि में वृद्धि। नहीं भाई, शारीरिक कहाँ से आएगा? अधिकाधिक आमने सामने बातचीत ना, मुद्रित संसाधनों की उच्च उपलब्धता नहीं। यही वाला हो जाएगा कि डिजिटल विभाजन हो जाता है, यानी कि डिजिटली हम लोग डिवाइड हो जाते हैं, पहुंचना देखने कुछ लगते हैं, आ जाता है एड तो देखने लगते हैं कुछ दूसरा, ठीक है। तो स्क्रॉल करते करते शॉर्ट्स देखने लगता है तो कहीं पे कॉमेडी तो क्या क्या घुस जाता है, ठीक है। और यही हमारा डिसएडवांटेज, डिजिटल जो है हम लोग डिवाइड हो जाते हैं, डिजिटली डिवाइड हो जाते हैं, अलग अलग हो जाते हैं, ठीक है, मार्ग से भटक जाते हैं। अगला है हमारा which of the following is a tool use for creating interactive content in e learning, ठीक है। तो देखिए ई लर्निंग में इंटरेक्टिव सामग्री को बनाने के लिए, यानी कि जो हम लोग कंटेंट करते हैं, ठीक है, उसको बनाने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? तो ऑप्शन ए हो जाएगा, इसमें हम लोग उपयोग करते हैं बहुत सारे टूल्स का, जिसमें आता है क्या आता है तो आर्टिकलेट आता है। एक मिनट, ये क्या है यार, आर्टिकुलेट, ये कौन सा टूल है? स्टोरी लाइन, यहाँ पे एडोब कैप्चर सॉरी कैप्टेटिव, ये सब जो वर्ड है मैं फर्स्ट टाइम पढ़ा ये क्वेश्चन, ठीक है। तो यहाँ पे ई लर्निंग इंटरेक्टिव सामग्री के लिए हम लोग इन सभी टूल्स का प्रयोग करते हैं। क्या क्या टूल है? आर्टिकुलेट, फिर है हमारा स्टोरी लाइन, फिर है हमारा एडोब कैप्टिवेट, ठीक है। आगे देख लेते हैं, नेक्स्ट है हमारा कि what is one advantage of using podcast in digital education. तो देखिए पॉडकास्ट में जनरली क्या होता है कि कोई दो आदमी या फिर ज्यादा आदमी बैठ के उसका इंटरव्यू लिया जाता है, ठीक है। और हम लोग ऑडियो के फॉर्म में सुनते हैं। तो पॉडकास्ट जनरली वही होता है, आजकल वीडियो के भी फॉर्म में आने लगा है। तो ये क्या होता है, डिजिटल एजुकेशन में पॉडकास्ट का उपयोग से क्या लाभ होता है? तो देखिए, वे ऑडियो सामग्री प्रदान करते हैं जिससे कभी कभी और कहीं भी एक्सेस किया जा सकता है, ठीक है। They provide audio content that can be accessed any time and anywhere, ठीक है। और जनरली उन लोग बोलता है ना, आजकल तो पॉडकास्ट निकलता है। तो आज हम लोग के सामने है ये, और आज हम जानने वाले हैं इनके बारे में। अरे क्या जान के करेगा यार, हाँ नहीं तो अपना काम करो ना भाई। तो उन लोग पैसा छापता है पूरा, ठीक है। पॉडकास्ट, कैरी मिनाटी और क्या क्या नाम है, फालतू फालतू साला लोग कचरा बना दिया है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे देखिए, ऑनलाइन जो न दिखता है ना, वास्तव में उसका दिमाग से पूछिएगा अकेले में उसको कैसा फीलिंग होता है, ठीक है। तो ऑनलाइन वर्क करना it is not a easy work, ठीक है। दिमाग का दही हो जाएगा, कचरा हो जाएगा, इसलिए आप लोग ऑफलाइन वर्क पे ज़्यादा फोकस कीजिएगा, ऑनलाइन पे कम। चिड़चिड़ापन हो जाता है, क्योंकि मैं इन सब चीज़ों को झेला हूँ तो बोल सकता हूँ आपको भी। अगला है कि what is a key feature of adaptive learning technology. देखिए अडेप्टिव लर्निंग, जो अडेप्टिव यानी कि अनुकूल शिक्षा प्रौद्योगिकी होता है, इसका क्या उपयोग, क्या विशेषता है, ठीक है। तो देखिए इसकी विशेषता क्या है, it personalize the learning experience. यार वही क्वेश्चन तो रिपीटेड हो गया कि पर्सनलाइज है, आप व्यक्ति एक्सेस कर सकता है, experience based on individual student performance, यानी कि देखिए ये जो हमारा अडेप्टिव लर्निंग टेक्नोलॉजी है, यह आप कहीं भी कोई भी व्यक्ति अकेले पढ़ सकता है, यही वाला क्वेश्चन को रिपीट कर दिया है, ठीक है। It personalize the learning experience based on individual student performance, यानी कि यह व्यक्तिगत छात्र प्रदर्शन के आधार पर सीखने के अनुभव को व्यक्तिकृत करता है। बाप रे, इतना टफ हिंदी, ठीक है। मतलब अकेले में भी कोई भी व्यक्ति सीख सकता है, इसी को बोलते हैं हम लोग अडेप्टिव टेक लर्निंग टेक्नोलॉजी, ठीक है। तो बस इसका एक फीचर है, इसकी एक विशेषता है कि कोई भी एक अकेला व्यक्ति भी इसे सीख सकता है। आगे देख लेते हैं, नेक्स्ट है हमारा which of the following best describe a blended learning approach, यानी कि ब्लेंडेड लर्निंग अप्रोच क्या होता है। ब्लेंडेड का मतलब होता है मिला हुआ, ठीक है। तो इसको हम लोग बोलेंगे कि मिश्रित शिक्षा या मिश्रित सीखना क्या होता है, ठीक है। जब हम लोग बहुत सारे मिल के जब कुछ भी चीज को सीखते हैं, ठीक है, तो इसको मिश्रित सीखना बोल सकते हैं शॉर्ट में। बाकी यहाँ पे देखिए किताबी लैंग्वेज है कि combining online digital media with traditional face to face classroom method, ठीक है। तो face to face classroom method और ये आपका जूम ऐप वगैरह में होता है। हालांकि आज यूट्यूब में भी एक साइड का चलता ही है ना, फेस वगैरह अभी भी मैं ऑन कर लूँ तो एक साइड का दिख जाएगा।
Sorry यार, बार बार जमा ही आ रहा है, अब मुझे लगता है सोना पड़ेगा, खाना भी नहीं खाए। चलिए क्वेश्चन है कि what is the role of chatbot in e learning platform. E learning platform में चैटबॉट का क्या कार्य है, ठीक है, और क्या भूमिका होती है, वही है कि ये जो चैटबॉट है शिक्षार्थियों यानी कि जितने भी स्टूडेंट हैं, स्टूडेंट को तुरंत, त्वरित मतलब तुरंत प्रतिक्रिया और सहायता प्रदान करता है। देखिए चैट बॉक्स में क्या होता है कि जब हम लोग कमेंट का कमेंट करते हैं तो उन लोग तुरंत आंसर करते हैं, बस यही है। यहाँ पे इतना टफ यूज किया गया है हिंदी लैंग्वेज, क्या बताएं कि तुरंत आपके प्रश्नों का उत्तर दिया जाएगा, ये होना चाहिए, ठीक है, शुद्ध हिंदी के रूप में जो आदमी को समझ में आए, ठीक है। चैट बॉक्स क्या होता है कि आपके प्रश्नों का तुरंत तुरंत जवाब दिया जाए। चलिए आगे देख लेते हैं यार, चिपकली वगैरह, चूहा वगैरह सब परेशान है <laughs> आप लोग को भी परेशान करता होगा ना। चलिए, which technology is commonly use to create virtual classroom. देखिए एक होता है रियल क्लासरूम, रियल मतलब जब हम लोग बैठ के क्लास में क्लास करते हैं, और वर्चुअल क्लासरूम जिसको हम लोग देखते हैं लेकिन रियल नहीं होता है, ठीक है। तो क्या है कि वर्चुअल कक्षाएं बनाने के लिए आमतौर पर किस तकनीक का उपयोग करते हैं, तो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग का यूज किया जाता है, video conferencing tool option A, ठीक है। अगला हमारा क्वेश्चन है यहाँ पे कि what does the term learning encompass, ठीक है, तो लर्निंग एनकम्पास क्या है ये पूछा गया है। देखिए लर्निंग ऑप्शन यही हो जाएगा कि learning conducted through electronic means और including the internet and digital device, यानी कि इंटरनेट के जरिए सीखना ही हमारा यही है, क्या है तो लर्निंग इनकम्पास, ठीक है। इसी को डिजिटल एजुकेशन बोलिए, चाहे आप इसी को क्या बोलते हैं डिजिटल एजुकेशन बोलिए, ई लर्निंग बोलिए, चाहे आपका लर्निंग इनकम्पास बोलिए, सब वही है कि इंटरनेट के जरिए पढ़ना, बस। आगे देख लेते हैं, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि which type of digital content can be created using e learning authoring tools, यानी कि ई लर्निंग के लिए हम लोग जिस टूल का उपयोग करते हैं, ठीक है, वे बनाई जा सकती है। कैसे बनाई जा सकती हैं, तो देखिए उसे जो है हम लोग इंटरेक्टिव क्विज और आकलन, इंटरेक्टिव क्विज और आकलन के लिए बनाई जा सकती है। इतना टफ हिंदी काहे यूज किया रे भाई, इससे अच्छा तो इतना टफ हिंदी है कि इससे अच्छा आपको इंग्लिश ही इजी लगेगा। अगला है which of the following is an example of a collaborative tool using in digital education, यानी कि निम्नलिखित में से कौन सा डिजिटल शिक्षा में उपयुक्त सहयोगी उपकरण का उदाहरण है। सिंपल सा क्वेश्चन है कि डिजिटल शिक्षा में कौन सा, यहाँ पे जो टूल्स दिया गया है इनमें से कौन सा हमें हेल्प करता है, ठीक है। तो देखिए डिजिटल एजुकेशन में गूगल डॉक जो होता है यानी कि गूगल डॉक्यूमेंट, ये हमें हेल्प करता है, ठीक है। पूरा फुल फॉर्म है गूगल डॉक्यूमेंट। बाकी वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर हेल्प नहीं करता है, स्प्रेडशीट, कैलकुलेटर ये हमें हेल्प नहीं करता है, ये सब ऑफिस यूज के लिए होता है, ठीक है, पढ़ने के लिए नहीं होता। टेक्स्ट टू स्पीड कन्वर्ट ये सभी हमारा ऑफिस यूज के लिए। बाकी गूगल डॉक जो है ये हमें पढ़ने में, ई लर्निंग में हेल्प करता है, ठीक है। फुल फॉर्म लिख लीजिएगा गूगल डॉक्यूमेंट। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे how does digital education support personalise learning. Digital education जो है हमारा पर्सनलाइज मतलब व्यक्तिगत तौर पे शिक्षा को समर्थन देती है। कैसे देती है? वही by offering trailed sorry by offering tailored learning experience based on individual needs for progress, यानी कि व्यक्तिगत आवश्यकताओं और प्रगति के आधार पर अनुकूलित शिक्षा का अनुभव प्रदान करना। अकेले पढ़िएगा, वही पूछा गया है कि डिजिटल शिक्षा व्यक्तिगत मतलब अकेले कोई व्यक्ति पढ़ रहा है तो उसको किस प्रकार समर्थन करता है, ठीक है। कोई व्यक्ति अकेले ऑनलाइन क्लास कर रहा है तो उसको किस प्रकार समर्थन करता है, समर्थन नहीं करता है, बर्बाद करता है, ठीक है। मतलब एक सौ में देखिएगा ना तो साठ को जो है ना बर्बाद हो रहा है, चालीस को से भी कम पढ़ पा रहा है। रियलिटी है नहीं। चलिए जो भी है आप पढ़ नहीं वो आप देखिएगा, नहीं तो आप भी वैसे बर्बाद हो जाइएगा और क्या। अगला है कि what type of content can be delivered through e learning platform, यानी कि ई लर्निंग जो प्लेटफॉर्म का माध्यम है इसमें किस प्रकार की सामग्री दी जा रही है, ठीक है। तो देखिए हम लोग इसमें ऑडियो के फॉर्म में भी पढ़ते हैं, वीडियो जैसे वीडियो में भी दिखा देता है, ठीक है, ऑडियो भी दिखा देता है, टेक्स्ट केवल केवल लिखा हुआ रहता है उसको टेक्स्ट बोलते हैं, ठीक है। अभी जो मैं बोल रहा हूँ इसमें हमारा है ऑडियो, टेक्स्ट एंड वीडियो तीनों है, ठीक है। इंटरेक्टिव मॉड्यूल्स भी होता है, कई बार चित्र वगैरह दिखा जाता है, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है कि what is a common feature of a virtual learning, ठीक है, वर्चुअल लर्निंग का कॉमन फीचर्स क्या है। देखिए अरे भाई कितना है बैटरी है जी, पंद्रह परसेंट है। चलिए इसको जल्दी से कंप्लीट करते हैं। तो पूछा गया है वर्चुअल लर्निंग कहाँ गया, what is a common feature of a virtual learning environment. देखिए वर्चुअल मतलब आभासी, जिसको हम छू नहीं सकते, ठीक है। एंड रियल लर्निंग क्या होता है, रियल लर्निंग होता है जो हम लोग क्लास में करते हैं, ठीक है।
चलिए थोड़ा सा रुक जाइएगा, कुछ नहीं हुआ है, बस चार्ज में लगा है, ठीक है। तो वर्चुअल लर्निंग एनवायरनमेंट की एक सामान्य विशेषता क्या है? तो देखिए वर्चुअल लर्निंग जब भी हम लोग करते हैं तो विभिन्न ऑनलाइन शिक्षण उपकरण और संसाधन का एक जगह पे यूज करते हैं। जैसे अभी मैं आप लोग को ऑनलाइन हेल्प कर रहा हूं तो मुझे लैपटॉप की आवश्यकता है, ठीक है, चार्जर एक साथ में लाइन चाहिए, इंटरनेट चाहिए, तो ये सभी हमें उपकरण की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे इंटरेक्टिव सिमुल सिमुलेशन बनाने के लिए निम्नलिखित में से किस टूल का प्रयोग करेंगे? किसमें? तो ई लर्निंग में। ई लर्निंग में सिमुलेशन बनाने के लिए तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे केवल एक वो ऑप्शन दिया है एडोब कैप्टिव। अब यहाँ पे दे देता है एडोब कैप्टिव कैप्टिवेट ना, तो यहाँ पे अगर आपको दे देता गूगल डॉक, ठीक है, जूम, तो यहाँ पे उस कंडीशन में हो जाता ऑल ऑफ these, लेकिन यहाँ पे केवल एक दिया गया है एडोब कैप्टिवेट, तो कैप्टिवेट हमारा ओनली वन यहाँ पे राइट आंसर होगा, ठीक है। हालांकि बहुत सारे एग्जाम्पल हो सकते हैं, कैप्टिवेट हो गया, जूम हो गया, ठीक है, गूगल हो गया, यूट्यूब हो गया, बहुत सारे ऑप्शन है। नेक्स्ट है what does the term mobile learning refer to. Mobile learning शब्द से क्या संबंध है? तो देखिए मोबाइल के जरिए सीखना ही मोबाइल लर्निंग है, लर्निंग थ्रू मोबाइल, बस यही हो गया ऑप्शन है, ठीक है। अगला है यहाँ पे how can gamification enhance e learning, यानी कि गेमिफिकेशन ई लर्निंग को कैसे बढ़ा सकता है। गेमिफिकेशन नाम सुनने से गेम जैसा लग रहा है, इसका हो जाएगा बाय, साउंड बहुत ज्यादा हो रहा है ना, बाय इनकॉर्पोरेटिंग गेम लाइक, देखिए यहाँ पे आ गया गेम, तो game like element to increase engagement and motivation, ठीक है, यानी कि सहभागिता और प्रेरणा बढ़ाने के लिए खेल जैसे तत्वों को शामिल करना। जैसे हम लोग क्या करते हैं, खेल खेल में टाइपिंग करते हैं तो वो हमारा टाइपिंग स्किल को बढ़ाता है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। यहाँ पे आप पकड़ सकते हैं गेमिफिकेशन यानी कि गेम, ठीक है। आगे देख लेते हैं नेक्स्ट, अगला है हमारा कि what is the role of a content management system, short में बोलते हैं सी एम एस, याद रखिएगा content management system C M S का फुल फॉर्म होता है ई लर्निंग, यानी कि ई लर्निंग में कंटेंट मैनेजमेंट सिस्टम की क्या रोल होता है। तो देखिए ये जो रोल अदा करता है इसको बोलते हैं डिजिटल सामग्री और संसाधनों को व्यक्त करने और प्रतिबंधित करना, समझे। <laughs> To organize and manage digital content and resources, यानी कि जो सी एम एस है, ठीक है, डिजिटल एजुकेशन में जब हम लोग ऑनलाइन क्लास करते हैं तो इसमें सी एम एस का क्या भूमिका होता है, ठीक है। कंटेंट मैनेजमेंट सिस्टम जो है यह जितने भी हमारा टूल्स हैं, इन सभी को मैनेज करने का काम कर सकता है। ठीक है, तो देखिए मैनेज का ही काम करेगा, ऑप्शन ए। मैनेजमेंट है तो मैनेज का ही काम करेगा, मैनेजर है तो मैनेजमेंट का ही ना काम करेगा। अगला है हमारा कि which technology allow to real time, ठीक है, interaction between student and instructor in e learning, यानी कि कौन सी तकनीक ई लर्निंग में छात्रों और प्रशिक्षकों के बीच वास्तविक समय पर बातचीत की अनुमति देता है। तो देखिए रियल टाइम है तो लाइव क्लास चलेगा भाई, live chat and video conferencing, तभी ना हम लोग रियल टाइम में बात कर सकते हैं। रियल टाइम मतलब फेस टू फेस बातचीत कर रहे हैं उसी समय पे जब हम वीडियो को स्टार्ट कर रहे हैं, बाद में नहीं। ठीक है, अगला है हमारा कि what is digital education, digital शिक्षा क्या है। तो डिजिटल शिक्षा क्या है, डिजिटल टेक्नोलॉजी, डिजिटल टूल्स के माध्यम से शिक्षा, लर्निंग थ्रू डिजिटल टेक्नोलॉजी। ठीक है, तो डिजिटल टेक्नोलॉजी के माध्यम से शिक्षा, ऑप्शन बी। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे क्वेश्चन है कि which of the following is not a advantage of digital education, इनमें से कौन सा एक डिजिटल शिक्षा का लाभ नहीं है। देखिए हानि को बताना है, ठीक है, लाभ नहीं मतलब हानि। तो देखिए सीखने में समय में लचीलापन, ये तो लाभ है भाई, इसको नहीं चुनना है। फिर है हमारा संसाधनों की एक विस्तृत श्रृंखला तक पहुंच, हाँ ये भी एक लाभ है लेकिन इसको नहीं चुनना है, हानि को चुनना है। साथियों के साथ सीमित बातचीत, हाँ अगर हम लोग ऑनलाइन रहने लगते हैं ना तो क्या होता है कि रियल टाइम में जो हम लोग रियल लाइफ में दोस्त लोग बैठ के बातचीत करते हैं वो वाला दूर हो जाता है। ठीक है, तो ये इसका एक नुकसान है। ठीक है, साथियों के साथ सीमित बातचीत हो पाता है, ज्यादा बातचीत नहीं हो पाता है अगर हम लोग ऑनलाइन रहते हैं। खाली मोबाइल ही जानेंगे, हाथ चला चलाने फिर भूल जाता है आदमी, साइकिल चलाने भूल जाता है आजकल। चलिए नेक्स्ट है e learning primarily refers to. E learning हम लोग जो है मुख्य रूप से किसको संदर्भित करके रखा जाता है। तो देखिए इसमें इलेक्ट्रॉनिक उपकरण होता है, इसके माध्यम से सीखते हैं, learning through electronic device and internet. यही क्वेश्चन लगभग मुझे लगता है आठ नौ को घूर गया, सेम क्वेश्चन को अजीब अजीब टाइप से घुमा के पूछा। ठीक है, क्वेश्चन है which of the which of these is a key characteristics of e learning, इनमें से कौन सी ई लर्निंग की प्रमुख विशेषता है। देखिए सबसे बड़ी विशेषता क्या है, तो यहाँ पे क्वेश्चन का ऑप्शन ए है हमेशा भौतिक उपस्थिति की आवश्यकता होती है। नहीं रे भाई, भौतिक उपस्थिति मतलब फिजिकल क्लासरूम, ये नहीं होता है। अगला है हमारा लिमिटेड टेक्स्ट बेस्ड कंटेंट, क्या आप कुछ ही चीज को ऑनलाइन जा सकता है? नहीं, ऑनलाइन में बहुत सारा कंटेंट है तो ये भी नहीं होगा। सेल्फ पेस्ड लर्निंग मतलब सौ गति से सीखना होगा। हाँ, आपको जितना स्पीड से सीख सकते हैं आप उतना स्पीड से सीख सकते हैं। धीरे से अगर आप समझते हैं तो जीरो पॉइंट फाइव का स्पीड कर लीजिए, स्पीड तेज से सकते हैं तो टू एक्स का स्पीड से चलाइए और सीखिए। ठीक है, मतलब आप आपका जैसा स्पीड है आप उस हिसाब से सीखिए।
अगला है which technology is commonly use for live online class, यानी कि लाइव जो ऑनलाइन क्लास चलता है इसमें किस तकनीक का यूज किया जाता है, किस टेक्निक टेक्नोलॉजी का यूज किया जाता है। तो देखिए हम लोग इसमें वीडियो कॉन्फ्रेंस जनरली करते हैं, ठीक है, तो ऑप्शन भी हो जाएगा। टेलीग्राम का यूज तो जनरली ऐप वगैरह मूवी वगैरह डाउनलोड करने के लिए करते हैं, ठीक है, PDF वगैरह चैनल बन जाता है टेलीग्राम में। आ, फिर आपका कैसेट टैप्स का तो हम लोग वही पहले मूवी वगैरह देखते थे। फैक्स मशीन, इसका भी यूज ऑनलाइन क्लास पढ़ाई में नहीं होता है, तो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग टूल का यूज किया जाता है। आगे देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है learning management system L M S are primarily use for. तो देखिए मैनेजमेंट है, यानी कि जहां होगा मैनेज वहीं होगा मैनेजमेंट, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे मैनेज है, मैनेज मैनेजिंग है, ठीक है। और क्या बोला गया है कि मैनेजिंग स्कूल कैफ्टेरियस, यानी कि स्कूल कैफ्टेरियस का प्रबंधन नहीं, एल एम एस जो यूज हम लोग करते हैं यह ऑनलाइन क्लास के लिए करते हैं, तो स्कूल तो होगा नहीं। Organising and delivering online courses, हाँ ये हो जाएगा, ऑनलाइन कोर्स को जितना भी होता है उसको मैनेज करने के लिए करते हैं, ठीक है, ऑप्शन बी इसका हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, क्वेश्चन है हमारा कि what does cyano क्या है आपका, what does synchronous learning in digital education means, यानी कि डिजिटल एजुकेशन में सिंक्रोनियस का यहाँ पे दिया है अतुल्यकालीन शिक्षण, मतलब जिसकी तुलना किसी से ना किया जा सके, ठीक है, अतुल्यकालीन जिसकी तुलना किसी काल से ना किया जा सके उसको अतुल्यकालीन कहा जाता है। तो डिजिटल शिक्षा में अतुल्यकालीन शिक्षा का क्या अर्थ है, मतलब सभी विद्यार्थियों के लिए एक ही समय पर होने वाली शिक्षाएं नहीं, अलग अलग छात्रों के लिए अलग अलग समय पर होने वाली शिक्षाएं, ठीक है, जब जिसको मन करेगा उस टाइम पे वो पढ़ेगा, यही है अतुल्यकालीन, काल की कोई भी तुलना नहीं की जा सकती है, ठीक है। अंतिम क्वेश्चन है कि which of the following is an example of a digital education tool. Digital education tool का इनमें से कौन सा एक उदाहरण है? तो देखिए चैट बोर्ड, चैट बॉक्स होता तो यहाँ पे होता, चैट बोर्ड लिखा तो नहीं होगा, ठीक है। और प्रोजेक्टर डिजिटल शिक्षा टूल का एक उदाहरण है। ओवरहेड प्रोजेक्टर, प्रोजेक्टर केवल होता तो होता, ओवरहेड प्रोजेक्टर लिखा तो नहीं होगा, ठीक है। अगला है हमारा इंटरेक्टिव व्हाइट बोर्ड, तो व्हाइट बोर्ड हमारा एक डिजिटल एजुकेशन का टूल है। बाकी यहाँ पे देखिए ये जो प्रोजेक्टर है ना ये भी हमको लग रहा है, लेकिन यहाँ पे ओवरहेड नहीं होना चाहिए यार, प्रोजेक्टर होना चाहिए, ठीक है। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बाकी प्रोजेक्टर हो गया, जूम हो गया, ये सभी हमें ऑनलाइन से शिक्षा में लेने में सहायता करते हैं, ठीक है। PDF मिल जाएगा। बाकी जो लोग गेस्ट पेपर नहीं खरीदे खरीद लीजिएगा, प्रोफेसर आ गया है, और क्या बताएं, हाँ जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है पूछा गया ये वाला पेपर का, यानी कि elementary computer application software का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि वहीं से आपका चालीस परसेंट क्वेश्चन रिपीट होगा। ठीक है, बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। मुझे भी धूप लग रहा है, सोने जाएंगे, खाएंगे और।